भारती राजनीती के युवा चहरा राजी उप्रताप रूड़ी की पहचान एक प्रखर और सुल्जे हुए नीता की है जिन्होंने छातर जीवन से ही राजनीती में सक्री भूमी का निभानी शुरू कर दी पंजाव विश्विद्याले में छातर संग के नेता और साल 1984 में छातर संग के महा सचु के पत पर रहे। मोचा के राज्टी उपाध्यक्ष का पत संभाला। राज्टी राजनीती की शुरूवात में आपने बिहार के दूर दराज के छेत्रों में काम किया। M.A. और L.L.B. की पढ़ाई कर चुके राज्टी उप्रताप रूढी पहली बार पतना से चुनाव जीत कर 1990 में भाजपा के चिकट पर बिहार विधान सभा के सदसे बने और 26 साल की उम्र में विधायक बने। तक पश्चात आपने 1996 में लोगसफा चुनाव में भी जीत दर्ज की। वारिज्जिक पालट, लाजन्स अधारक, राज्जी उप्रताप रूढी को पार्टी ने राश्टी अस्तर पर कई महत्यपूर्ट जिम्मेदारियां प्रदान की। जिसका आपने बखुबी, निर्भन किया और पार्टी की उम्मीदों पर पूरी तरह से खरे उत्रे। आप संसद में उत्री बिहार के छप्रा का प्रत्न धित करते हैं जो एक काफी पिछड़ा और मोख्य रूप से एक ग्रामेड छेत्र है। बिहार की जनता की बात करें तो अभी तक उनका रुख असपस्ट नहीं हो पाया है। उनका रुख साफ नहीं हूपाया है कि आकिरकार उट किस करवट बैठेगा। इनी तमाम मुद्दों पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ मौझूद है केंद्री कौशल विकास राज्यमंत्री और संसदी कार्यमंत्री राज्य उप्रताप रोड़ी जी। अब सबकी इच्छा है कि बिहार में भाजपा और इंडिय की सरकार बने और उसी दिशा में चल रहे हैं। लोगों में जो उत्सा है ये 50 साल के बड़े परिवर्तन के लिए बिहार खड़ा है और मुझे लगता है कि आहिस्ता आहिस्ता बिलकुल रंग साफ हो रहा है और दिवालों पर स्पष्ट अक्षरों में लिखा है कि बिहार में भारती जनता पार्टी और इंडिय की सरकार मद्दान के दौरान हमारी भी काभी मद्दाताओं से बात चीत हुई वो इस बात को लेकर थोड़ी बहुत आलोचना नितिश कुमार की कर रहे हैं कि वो लालू जी के साथ चले गए लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है कि नितिश की जो चबी है वो बिहार बीजेपी प नुआई जैप्रकाश के नुआई करते हैं इनके भी अपने सिधान्त थे और नितिश कुमार का नीव बिहार के राजनीत में इसलिए स्विकारा गया कि वो लालू यादव के उस जंगल राज के खिलाफ थे उन्होंने स्विकारा कि इस वेक्ति के खिलाफ मैं लडूँग लेकिन जीतन राम आजी को पहले उन्होंने कुरसी पर बैठाया उसके बाद स्वेम उसे हटा करके कुरसी पर बैठ गया सत्ता का लोब नितीश कुमार का इतना सपष्ट दिख रहा है चारो तरफ कि आज ये कहना और जिस दिन बिहार में नितीश कुमार ने लालू यादव से दोस्ती कर ली उस दिन उनकी पूरी विश्वसनेता समाप्त हो गई और जिस दिन नितीश कुमार ने लालू यादव इसके अलामा भारी संख्या में लोग वहाँ पर चुनाव परचार में हैं बिहार में कहीं ऐसा तो नहीं है कि महा गठबंदन से बीजेपी थोड़ी बहुत भाइब है लेकिन दुर्भाग्य से जो जितनी पाटियों की बात आप कहा रही है उनको बिहार चुड़कर के देश में कुछ नहीं है सो बाग्य से हमारे पास सरकार है देश में में तो वैसी स्थिति में किसी को क्या अपती हो सकती है। और आखिरे कर बिहार भारती जनता-पार्टी का अभ्यान चल रहा है। इंडिये का अभ्यान चल रहा है। और देश में हमारी सरकार है। तो इनके पास अगर नहीं है। और जैसे आपने कहा महा गट बंदन की कि ये किसी नेता को बुला कर सकते थे, बुख्यमंत्री को अपने अभियान में बुला सकते थे, महा गटबंदन से तो समाजवादी बाटी पहा निकल गया, उसी बहाने अख्लेश यादव भी बाहर चले गया, इनके गटबंदन से एंसीपी के नेता एंसीपी बाहर चले गय लालु यादव सुनिया गांधी जी के साथ मंच पराने के लिए त्यार नहीं है तो यह कैसा महागट बंदन है और कैसे लोग है अगर नितिश कुमार की बात करें तो वो लगातार पीम को चुनोती दे रहे हैं कि अगर पीम दलीतों के शुप्चिन तक हैं दलीतों के चिंता ज्यादा है पीम को तो क्यों नहीं वो जीता नाम माजी को सीम पद का उमीदवार घोशित करें है वो हम कर लेंगे उन्होंने जो किया है वो पुरा बिहार देखता है और नितीश कुमार दस वर्षों तक लगभग मोटे तोर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने हैं दूसरी तरफ नरेंदर मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री दस का दस वर्ष से अधिक रहें दस वर्ष के मुख्यमंत्री को देश की जनता ने उनके काम पर देश के प्रधान मंत्री के कुर्सी पर बैठा दिया और वही नितीश कुमार जो ख्वाब देख रहे थे प्रधान मंत्री का आज उनकी ये स्थिती ये कि अगले बार उबिहार के मुखी मंत्री बनेगे की नहीं, ये लगबगता है कि वो बाहर है। तो जब वो अपनी तुलना प्रधान मंत्री से करते हैं तो अपने कद के बारे में, अपने काम के बारे में, अपने चवी के बारे में, लालुई आदब से उनके दोस्ती के बारे में इसके बारे में भी जिक्र करें तो बहतर होगा वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का आप देखते रहे हैं महुआ टीवी और ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा राजी उप्रता प्रूडी जी से बाच्चीत का सिलसला उन्होंने पिछडा को भी आती पिछडा में बाच दिया नितीश कुमार ने दलित को भी महादलित में बाच दिया नितीश कुमार ने मुसल्मानों को भी बैकवर्ड मुसल्मान और फॉर्ड मुसल्मान ने बाच दिया तो इन लोगों का जो एपिटाइट रहा है भूख रही है राजनीत में सत्ता में बने रहने के लिए इन लोगों ने जात के नाम पर पिहार में राजनीत की है और उसी फॉर्मूला से ये आगे चलना चाहते हैं हो के हूँ के लिंक अप या ब्रेक अप या फिर हो के कवनो फिल्म के रिलीज गॉसिप से भरल चटपटा और मज़ेदार खबर ऐसन जवन होखी हर दिल अजीज जरूर देखी न्यूट्री स्लिम प्रेजेंट्स एंटर्टेइन्मेंट न्यूज सोमवार से शनिवार राज साढ़े दस बजे सिर्फ महुआपर प्रस्तुत करता सुद्रण शरीर पाने के लिए आयूर्विन न्यूट्रिकेंट सहप्रायोचर मैक डॉल्स नंबर वन सोडा और भक्ती में शक्ती मोच स्वन्न चम्पा अगर्ण लव में पावजबाई महिलाओं के नंबर वन औशदी वत टॉनिक हेम पुषपा सहप्रायोचर मैक डॉल्स नंबर वन सोडा अजय टूथ ब्रश मॉर्निंग का फैशारब्द सुद्रिर शरीर पाने के लिए आयूर्विन न्यूट्रिकेंट और जियोनी मेराथन M4 आल्वेज इन पावर वसन बढ़ाने के लिए आयूर्विन न्यूट्रिकेंट न्यूट्रिकेंट मेरिकल्स में उपलाप गोद्रिज नुपूर कोकनट क्रेम है कला नारियल तेल और प्राकृति खेना के साथ अजब ही न किया हो कोई शरारत थोडी ना समझ सम्धिन नौटी सम्धिन जुटी सम्धिन चॉक्लादी मैन फोस्चॉकलाद फ्लेवर कॉंदम्स जब भी इस अगरवत्ती की महक मेरे बन को चूती है तो पूजा करती ही माँ का ख्याला यता माँ अब रही नहीं लेकिन जब भी हो मुस्करा का मेरी तरव देख थी तो मैं समझ आदा था क्युंकी प्राथना मेरी ले है एक मा की शुथ प्राथना This is a bear and this is the jioni marathon M4. The bear can speak only one word but with this big battery phone I can speak for two days and two hours non-stop. Yes! Yes I can! Jioni marathon M4. Always in power. Blue Welt water softener. Plus the calcium and magnesium in most fill use , कम करता है और पानी को बनाता है सॉफ्ट इससे ना तो कुछ जाम होता है शेंपू, स्राबन और वाशिंग पाउडर भी मस्ट काम करता है ब्लू वर्ड वाड़े सॉफ्ट नर लग भई है वो हो जा ही बेफिक समय बीथता गया, विश्वास बढ़ता गया अल्ट्रा गाइड डिटरजन्ट पाउडर हमेशा एक कदम आगे अल्ट्रा गाइड डिटरजन्ट पाउडर इस शहर के बड़े बड़े गुंडे डरते तेरे पापा से तो फिर यह, छोड़े-छोड़े मच्छर, क्यों नहीं डरते आप से? बेटा, मच्छर सबसे ज्यादा डरते हैं गुटनाइट नीम एक्टिव प्लस से गुटनाइट का पाउफूल नीम एक्टिव प्लस कोई नीम एक्टिव प्लस अंदर तो मच्छर बाहर प्रिया, मैं एक पाटी में जा रहा हूँ, आने में मुझे थोड़ी देर होगी मुझे दस मिनिट दो में तयार हो जाती हूँ जान, ये फाइफ सार पाटी बड़ी बोरिंग होती है पाटी बोरिंग नहीं है, मेरा मोटापा बोरिंग है मैंने सब सुन लिया है, जिंता मत करो न्यूट्रिस्लिम बनाएगा तुमें स्लिम और सुन्दर जान, तुम पाटी में आ रही हो ना? पाटी तो बहुत बोरिंग होती है ना? बोरिंग कैसे हो सकती है, तुम जो साथ हो वजन घटाकर स्लिम और सुन्दर देखने के लिए आयूर्वेन न्यूट्रिस्लिम मेरिकल्स में उपलब्थ है पूरा पेमेंट? नो, नो, नो गैरिंटर? नो, नो, नो इंकम प्रूव? नो, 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 बस दीजिए पांच नो, नो, नो और ले जाओ इसे ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और हम बात करते हैं राजियो बताप रोड़ी जी से अगर महगटबंधन की बात करें तो वो लोग लगातार आरक्षड के मुद्दे को हवा देकर अगड़ा बनाम पिछड़ा की लड़ाई का रूप देना साथे हैं महीं दूसरी और अगर हम NDA की बात करें तो लोगों का ये आरोप है कि NDA हिंदू मतों का धुरूवी करने की कोशिश करने आता है अब इस बात को सपष्ट करें लालु यादव ने मंच पर खड़ा होके कहा कि मैं बैकवर्ड फर्वर्ड की पॉलिटिक्स करके राजनीत करता हूँ बिहार ने पंदरे साल बैकवर्ड फर्वर्ड की राजनीत देखी उसका परिनाम जंगल राज देखा और लोगों का मन जब उस वेक्टी से उप गया और वो ऐसा वेक्टी था जो चुनाव के दौरान चुनाव में लड़ नहीं सकते हैं लालु यादव क्योंकि उनको सजा हो चुकी है और वो अभ्यूक्त है उसके बाद उन्होंने बैक्वर्ड फॉर्वर्ड का नारा दिया उसे पंद्रवर्श की राजनीत की बिहार को उपहास का विश्चे मनाया है पुरी देश और दुनिया में नितीश कुमार उसके बाद आए बिहार में राजनीत की है और उसी फॉर्मोला से ये आगे चलना चाहते है अब हमारे पास विकास का एजेंडा है और नरिंदर मोदी जी ने विकास का एजेंडा मूल मानक के रूप में बिहार के सामने रखा है और इसी लिए जो भारती जनता पार्टी के पक्ष में जो बड़ी हवा चल रही है वो विकास के नाम पर चल रही है अगर इस बार के विधान सबाद चुनाओ की बात करें तो चाहे वो महागट बंदन हो या आपकी पार्टी हो दलितों के लिए आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे है दलितों के लिए अगर बात करें तो किसी भी पार्टी के तरफ से कोई खास जंड़ा, कोई खास घोशना नहीं किया देए जिस दिन आप किसी एक समाज और वर्की बात करें बिहार में दलित भी रहते हैं, बिहार में अनुसुचित जाती के और भी लोग हैं, बिहार में ट्राइबल्स भी हैं, सेट्जूल ट्राइब्स के भी दो सीटे हैं, बिहार में समानने लोग भी हैं, पिछड़े भी हैं, आती पिछड़े भी हैं, बिहार में समानने जाती के एक जात्तों के नाम पर बाट करके वोट लेते हैं अब तो हमें समगर विकास बिहार का चाहिए और उस समगर विकास के लिए बिहार में हम तैयारी कर रहे हैं और मुझे लगता है कि इस बार का एजेंडा उस दिशा में आ चुका दलित वोटों का सवाल नहीं है सिर्फ अकेले दलित वोटों का सवाल नहीं है सब वोट किसी पाटी को मिले तभी चुनाव जीता जा सकता है और वो समिकरन आज भारती जनता पाटी के पास है भारती जनता पाटी के पास आज राम बिलास पासवान है भारती जनता पाटी के पास जीतन रामाजी है, मारती जंता पाटी के पास राम कृपाल यादव है, नंद किशोर यादव है, अरगिरी राज सिंग है, तो हमारे पास जो चित्र है, हमारे पास शैनिवाज हुसेन है, हमारे पास जो चित्र है वो पुरा समगर चित्र है, लालु यादव नितीश कुमार के चहरे से और एक बात मैं फिर से बता दिना चाहता हूँ जिस दिन जिस प्रकार से लालु यादव नितीश कुमार देश के लोग बड़े समस्दार थे उन्होंने देश में प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी को देश की कुरसी पर बैठाया बिहार में भी लोग बड़े समस्दार है और कोई भी राजसरकार जो बनने वाली है वो जगड़ेलू मुखे मंतरी नहीं चाती जो जगड़ा करता रहा है चुनोती देता रहा है केंदर सरकार को आज बिहार में वैसे सरकार की ज़रूरत है और लोग महसूस कर रहे हैं और लोगों ने तेकिया है जो केंदर की सरकार के साथ नरिंदर मोदी जी के साथ कदम में कदम मिला करके बिहार को विकास के रास्ति पर ले चले वैसी सरकार की आवशकता है बिहार में और जिस दिशा में लोग चल चुके हैं अगर आरजेटी प्रमुक लालू परसाद यादव की बात करें तो अभी वो एक रैली में पियम को ब्रह्म पिशाच कह रहे थे इसके लामा अगर नितिश कुमार की बात करें तो वो हर R THEY में बिहार के जाते हैं और कहते हैं कि बिहार का शासन एक गुजुराती चलाएगा या फिर एक बिहारी देखिए जिसको कहावत है अकल का दुश्मन और दुर्भागे से हमारे पास वैसे अकल के दुश्मन नेता लालू पशाद्य आदव हैं जिनको क्या कब बोलना है कुछ पता नहीं है और वैसे वेक्ती ने आज तो ये उन्होंने बियान दे दिया कि देश के सभी हिंदू मास खाते हैं गाय का मास खाते हैं तो उस वेक्ती को अब बिहार के पॉलिटिक्स में बहुत कोई सीरियसली ले नहीं रहा है और जो उसकी चवी है अभ्यूक्त है जेल में होना चाहिए पता नहीं चुनाव आयों को भी सोचना चाहिए लोक तंत्रे में कि जो आदमी अभ्यू है जिसको सजा हो चुकी है जो चुनाव खुद नहीं लड़ सकता है वो स्टार कैंपेनर है और उस स्टार कैंपेनर को हलिकॉप्टर में बैठा के नितीश कुमार घुम रहे हैं ये कहां का सिध्धानत है नितीश कुमार जो कह रहे हैं कि बाहरी बिहार का मुख्यमंत्री बिहार का मुख्यमंत्री बिहारी बनेगा और बीज़ेपी इंडिये का बिहारी बिहार का मुख्यमंत्री बनेगा अगर हम विशेशकर मैदानी इलाकों की बात करें उन तमाम इलाकों की जिधर से आप आते हैं चाहे वो सीवान, छप्रा, गोपालगन, चंपारन ये सब जो इलाके हैं यहाँ पर जो उद्दोग धंदे हुआ करते थे वो बंद हो चुके हैं तमाम जो चीनी मिले थी वो बंद हो चुकी हैं कोई खास वहाँ पर जो किसान है उनके लिए काश्ची आज आप बिहार में पूरे कभी हम लोग चुनाव के दोरान हेलिकॉप्टर में घूम रहे थे और मैंने अमिच्छा जी को बताया राश्टी एदक्स जी कारिक्रम में गये थे सिताब दियारा जाप्रकाश जी के धरती पर वहां से हम दिनारा गये थे हमने कहा कि साहब पूरे बिहार में घूम दीजे एक भी चिमनी से एक भी स्थान पर एक भी धुआ देखने को नहीं मिलता है लेकिन बिहार में चारो तरफ हर जिला मुख्याले के आसपास बड़े बड़े वेरहाउसे से हैं शेड्स हैं बिहार कंज्यूमर मार्केट हो गया है कंज्यूमर है कुरे देश और दुनिया के लिए लोग खपत करते हैं अपने सामगरियों का बिहार में ना इंडस्ट्रियल प्रोडेक्शन है ना मैनुफैक्चरिंग है बिहार में अगर किसी भी देश का मानक वहीं बनता है राज्य का जहां मैनुफैक्चरिंग हो रोजगार हो बिहार को इन लोगों ने चूस लिया है बिहार में इस परकार की दिशा नहीं बिहार में कृषी अधारित केंद्र है और कृषी से जो गरीब किसान उपज करते हैं उसे बेचते हैं चपल, जूता, टीवी, मशीन खरीदते हैं तो कंज्यूमर मारकेट है कोई भी बिहार के विकाज की बात करेगा जब तक वो इंडस्ट्रियल हब नहीं बनता है जब तक मैनिफैक्ट्रिंग नहीं होता है तब तक इन उद्यों उस दिशा में चला ही नहीं बिहाज आज एक मेगावाट भी बिजली उत्पादित नहीं करता है 60-79 वर्षों में खरीदते हैं हम बजार तो हम भीहार खरीदार है और खरीदारों का दुकान और अर्थवयवस्ता बहुत टिकाओ नहीं होता है वक्त हुए है एक छोटे से ब्रेका आप देखते रहे हैं दृष्टिकोर और हमनी बिहार की जनता की यह कहे के चाहें कि जौन दिन बिहार में देश के प्रधान मंत्री के कुर्सी पर नरिदर मोधी के चाय बेचे वाला की बेटा के हमनी सब प्रधान मंत्री के कुर्सी पर बैठा देनी वही दिन बिहार में लालू यादव के बैकवर्ट फरवर्ड एजिन्दा धुस्त हो गेर वही दिन नितिश्क मार के पिछड़ा दी पिछड़ा जिन्दा धुस्त हो गेर ममी पापा परिशान है लोग रिष्टे ठुकरा रहे हैं सिर्फ मेरे दुबले शरीर के कारण सदरूर शरीर के साथ वजन बढ़ाने के लिए आयूर्विन न्यूट्रिगेन मेडिकल्स में उपलब करे मॉनिंग का फ्रेश आरम अजे टूथब्रश के साथ इसका बहतर डिजाइन डूपॉन ब्रिसल्स और 30 सालों का अनुभव निखाल भगाए कोने कोने में छिपे किटानू और रखें दातों को हेल्दी अजे टूथब्रश करो मॉनिंग का फ्रेश आरम करो पहली बार कुछ करने का मज़ा ही कुछ और होता है कुछ अलग सा कुछ नया सा जो पहले कभी न किया हो कोई शरारत थोडी ना समझ Something naughty Something chocolatey Manforce Chocolate Flavored Condoms Try Something New Bluebird Water Purifiers From the House of Bluebird Stabilizer पहदी सालू का विश्वास इसलिए मैंने चुना Bluebird RO Water Purifier समय बीथता गया विश्वास बढ़ता गया Ultra Guide Detergent Powder हमेशा एक कदम आगे Ultra Guide Detergent Powder ये कोशन्स एक्जाम में जुरू रहेंगे क्या हो रहा है ये सब हो ला चॉप दो मिनट में अंसर चेहिए मुझको पढ़ाई से ध्यान हटाने वाले मच्छों के लिए गुड़नाइट फास्ट कार्ड इसके TFT डॉट्स करें मच्छों को फटाक से फुर हो गया इतनी जंदी फटाक से हो गया गुड़नाइट फास्ट कार्ड से पूरा ध्यान पढ़ाई पर अब एक और रीजन के जशनो फाई क्यूकि रसना के हर 40 रुपे पैक के साथ एक बिटेनिया गुडड़ दे फ्री I love you, Rasna I love you, too पहली बार कुछ करने का मज़ा ही कुछ और होता है कुछ अलग सा कुछ नया सा जो पहले कभी न किया हो कोई शराराई थोड़ी ना समझ सम्थिंग नॉड़ी सम्थिंग चॉक्लादी मन-फोस्चोले लेवर कॉंडम्स प्राइस सम्थिंग नॉड़ी पूरा पेमिंट? नो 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 गारिंटर? नो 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 इंकम प्रूब? नो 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 बस दीजिए पांच नो नो और लेजा इसे? या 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 देखी सुपर हिट लगादार पावजबाई हेम पुश्पा हर रोज सुबह 10 बजे सिर्फ मखवा पर हो के हू के लिंक अप या ब्रेक अप या फिर हो के काउन ओफ सर्म के रिलीज गॉसिप से भरल चटपटा और मज़ेदार खबर आईसन जवन हो की हर दिल अजीज जरूर देखी नूट्री स्लिम प्रेजेंट्स एंटर्टेंबंट नूज सोमवाल से शनिवाल राज साढ़े 10 बजे सिर्फ महुवा पर प्रस्तुत करता सुद्रण शरीर पानी के लिए आयूरविन नूट्रिकेन सहप्रायोजर मैकडॉल्स नंबर वन सोडा और भक्ती में शक्ती मोच्च स्वर्ण चम्पा अगड़ा हम आपको रूगरू कराएंगे बिहार के राजनेताओं से और करेंगे बाद राजनीती को ठापट अपपर सियासी पैतरवाजी पर लोक लोभावन घोशनाओं पर विकास के मुद्दे पर चुनाओं के मुद्दे पर जनता के सरोकार पर तो देखते रहें हमारे साथ दिर्स्टी कोड बिहार की बाद नेताजी के साथ ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है और हम बात चीप का सिलसला राजीव पर तब रोड़ी से आगे बढ़ाद अगर बात करें उन कारखानों की जैसे रेलवे के फैक्टरी की बात हुई थी अभी तक वो अस्तित्तों में आया नहीं है तो आपको क्या लगता है कि किस भरोसे पर बिहार की जनता इस बार देखी जब भरोसा ही होता है लोग तंतर में उनके खिलाफ माहौल हो गया है कि इन लोगों ने कुछ नहीं है अब हमारे भारती जनता पार्टी के पक्षमे नरिंदर मोदी जी ने एक लाग पैसेट हजार करोड के पैकेज की घोशना की उस पैकेज की घोशना वैसे आदमी के हाथ में जाए जो इन सब चीज़ों को पूरा कर सके अब जिस दिन से पैकेज की घोशना हुई है उस दिन से नितीश कुमार की बेचैनी तो बढ़ी गई है लेकिल लालू यादव की बेचैनी यतने बड़े पैसे को देखकर के बहुत जादे बढ़ गई है और वो बिलकुल अब बिलकुल बेचैन से हो गए है और उस तितीम में पता नहीं कहां तक वो मुख्यमंतरी स्विकार करेंगे नितीश कुमार को ये भी बड़ा सवाल है जो उनकी प्रिष्ट भूमी है बीजेपी का गुजरात मॉडल हर जगा चर्चा में रहता है अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार की जो भोगोली की स्थिती है जो वाँ की परिष्टिति है जो शन्षाधन है वो गुजरात से कहीं भी मेल नहीं खाता है बिलकुल भिन है तो आपको क्या नहीं परिष्ट नहीं है ये माइन्स नहीं है और इसमें इंडेस्टिरल हर नहीं है लेकिन बहुत सारे परांथ गुरो की है अब हमें नई दिशा में बिहार को ले जाना, बिहार की सबसे बड़ी ताकत है, वह किसान मस्दूर, जो वहां का अग्रिकल्चर अलहाब है, उसको लिंक अप करना है इंडस्ट्री से, मैनुफैक्चरिंग से, और नेट्वर्किंग करना है इंफरास्ट्रक्चर से, पावर स गाउं गाउं में बिजली पहुचे, लोग अपने आप रास्ता ढूंड निकालेंगे, तो किसी सोच के तहत नहीं, क्योंकि वहां पर कॉंग्रेस 25 साल हिंदू-मुसल्मान के नाम पर वोट लेती रही, लालु यादा बैकवर्ड-फोर्वर्ड के नाम पर वोट लेती रह तो जो दिशा दिया जाना चाहिए था बिहार में, बिहार के लोगों के लिए, बिहार के किसानों के लिए, मस्दूरों के लिए, वो दिशा नहीं आया, शायद पहली बार हम उस दिशा में बढ़पाएंगे आपसे सीधा सवाल कि अगर हम आपसे जानना चाहें कि बिहार की जनता आपको क्यों वोट करें तो क्या कहना चाहेंगे बिहार की जनता इसलिए वोट करें कि बिहार की जनता को परिवर्तन दें चाहिए बिहार की जनता उप चुकी है विश्वास है जिस तरह से देश के लोगों को नरेंद्र मोदी जी में विश्वास था और देश के पधान मंत्री पर कुर्शी पर बैठाया 272 प्लस का हम टार्गेट लेके चले हम 282 पहुच के बिहार में भी लोगों का भरोसा है और विकल्प सामने दिख रहा है और पहली बार बिहार में भारती जनता पार्टी की अपनी ताकत पर सरकार बनेगी एंडिये के साथ और मुझे लगता है लोगों के इस विश्वास में जिसमें हर जाती समाज और एजिंडा हमारा विकास है मुझे लगता है कि लोगों ने मन बना लिए एक आंधी है एक लहर है नौजवानों में करेंट है उत्सा है परिवर्तन का सर अगर आपसे बिहार को लेकर बिहार का आपका अपना दिश्ट्री कोड क्या है हमनी के स्वाभिमान वापस लोट आई हमनी सब अपन पाउपर खड़ा हो की बिहार बिहार में नदी के जाल जो बाव कर पानी हमनी सिचाई में दे हम किसान के खुशाल बनाएं मस्दूर के खुशाल बनाएं विरोजगार के खुशाल बनाएं और नया पैरडाइम पर बिहार के हमनी लेके चले हम बिहार देश दुनिया में जानल जाए ला उपाहास के स्थिती से बाहर निकाल काफी दिनों से ऐसा लग रहा था कि दो चरण के मद्दान होने के बाद थोड़ी बहुत इस्तिती साफ होगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ राजनीतिक तोर पर जागरुक बिहार की जनता ने इस बार के विधान सभा चुनाओं को काफी गंभीर्टा से लिया है और अभी तक वो नेताओं पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है इसका परड़ाम क्या होगा ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा आप हमें और हमारी टीम को दीजी इजाज़त और देखते रहे है महवा टीवी